You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always.
तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। मामाओ एंड जिंसी के एपिसोड नंबर 24 में आपका स्वागत है। एपिसोड में आगे जाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड मुझे सपोर्ट करें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो हमेशा की तरह हमारा कमेंट का टारगेट होता है 40 कमेंट और 1 के लाइक का। यदि आप ये करवा देते हैं तो मुझे लगता है कि आपको ये एनिमेशन बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो इसका अगला एपिसोड मैं आपके लिए और भी जल्दी लेकर आता हूँ। चलिए अब ज़्यादा देर ना करते हुए इस एपिसोड को हम लोग स्टार्ट करते हैं। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम लाखन को देखते हैं जो उसके हाथों में एक फूल रखा होता है। ये फूल किसी और ने नहीं, मामा ने ही उसे दिया होता है। लाखन जो है अभी यहाँ पर आया हुआ है कोठे पर। वो यहाँ पर सोच रहा होता है कि मैंने जो है बहुत ही बुरे काम किए थे, मैं उससे नहीं मिला था। उसकी उंगलियों को याद कर रहा होता है जो उसने लेटर में लिखा होता है। लाखन को पता होता है कि मामा जो है उसकी डॉटर है और यहाँ पर जिंसी जब उसके कंधे पर दो तीन बार हाथ रखता है तो ये देखकर वो गुस्सा हो जाता है। लाखन को अभी तक समझ में नहीं आता है कि वो कौन बंदा था जिसने उसके हाथों पर, शोल्डर पर हाथ रखा था, क्योंकि उसको चेहरे दिखाई नहीं देते हैं। तभी हम देखते हैं कि कोठे की जो ओल्ड लेडी होती है, जो यहाँ की एक्चुअल में मालकिन है, वो इसके पास आती है। वो कहती है, लखन चलो अब तुम, मुझे लगता है कि तुम किसी ना किसी वैश्या को यहाँ पर खरीद सकते हो, तो मैं तुम्हें दिखा देती हूँ, तुम उसे खरीद लेना। फिर हम देखते हैं कि वो नीचे आ जाता है। सौदा जो होता है एक लाख सिल्वर कॉइन में फाइनल होता है, बट उसे दिखाने के लिए यहाँ पर बहुत सारी लड़कियाँ खड़ी हैं। वो जो है यहाँ मिमी को देखता है, क्योंकि मिमी को वो बहुत दिनों से जानता है, इसीलिए वो उसके पास आ जाता है। वो सोचता है कि, कि मेरे लिए मिमी ही अच्छी रहेगी क्योंकि इसे मैं जानता हूँ। लाखन को ये नहीं पता होता है कि जिस लड़की से वो प्यार करता है वो अभी तक जिंदा है या नहीं है, बट मिमी को ये पता होता है, इसलिए मिमी कहती है आपका कोई इंतज़ार कर रहा है तो उसके पास जाइए। उसको गाने की आवाज़ आती है तो उसे याद आ जाता है कि ये गाना उसकी जो प्रेमिका होती है वही गाती है। तो वो ये गाना सुनकर बहुत ही तेज़ी से भागना स्टार्ट कर देता है। लगभग सत्रह अठारह साल का गैप हो चुका है जो अपने प्रेमिका से नहीं मिल पाया है। उसे याद है जब वो उसके साथ सो रहा था तब वो ये गाना गा रही थी, इसीलिए उसे लगता है कि वही ये गाना गा रही है।
वो उसके पास आ जाता है, उसे देखने लग जाता है। वो लड़की बाहर की तरफ देख रही होती है। यहाँ पर वो कहता है उस ओल्ड लेडी से कि यही लड़की मुझे चाहिए, इसके लिए मैं पूरी ज़िंदगी भर की कमाई को भी दे सकता हूँ। ऐसा इसलिए वो कहता है कि अगर आप किसी से प्यार करते हैं तो उसके लिए भी आप यही करेंगे, आप अपनी ज़िंदगी भर की कमाई दे देंगे, क्योंकि प्यार को पैसों में तोला नहीं जाता, सच्चे प्यार को। लाखन के प्यार की शुरुआत उन्हीं जो है चेस के कोइंग से हुई थी। उस जो कोइंग होता है उसके हाथों में रख देता है। वो यहाँ पर एकदम से उसे देखती है, उसे याद आने लग जाता है कि ये कोई और नहीं लाखन ही है। लाखन यहाँ पर कहता है कि मैं तुम्हारे साथ दोबारा खेलना चाहता हूँ और ये कहते वक्त उसके आंखों में बहुत तेज़ी से आंसू निकल रहे होते हैं। हम देखते हैं कि वो यहाँ पर खेलना स्टार्ट करते हैं। लाखन कहता है तुम अब भी पहले की तरह ही खेल रही हो। इन दोनों को खेलता हुआ देखकर मिमी बहुत ही ज़्यादा सैड हो जाती है, बट वो यहाँ पर रोने भी लग जाती है, बट ये खुशी के आंसू हैं, इसीलिए वो ऐसा कर रही है। फिर हम देखते हैं कि वो जो है अब देखने लग जाता है उसे बड़े ही ध्यान से और कहता है इसी को मैं चाहता हूँ, यही मेरी फ्लावर है, इसी के बिना मैं जो हूँ अलग से नहीं रह सकता। सीन यहाँ पर चेंज हो जाता है। हम यहाँ पर देखते हैं जो मामा होती है वो बासन के साथ यहाँ पर जा रही होती है। वो बासन कहता है कि मैंने लाखन को वहाँ पर ड्रॉप कर दिया है कोठे पर। यहाँ पर मामा जो है वो कहती है कि मैं बहुत ही ज़्यादा थक गई हूँ, बट हम देखते हैं कि यहाँ पर जो हमारी लाऊ एन होती है वो यहाँ पर बात कर रही होती है अपने फादर से। उसके फादर बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हैं, बट हम देखते हैं कि मामा यहाँ से जाने लग जाती है तो बासन कहता है जिंसी ने आपको बुलाया है। फिर वो यहाँ पर जिंसी के पास आती है। जिंसी यहाँ मामा से कहता है तुम बहुत ज़्यादा थक गई होगी, तो यहाँ पर वो कहती है हाँ थोड़ा बहुत तो मैं थक गई हूँ, बताइए आपने मुझे क्यों बुलाया। तभी हम देखते हैं जिंसी की मेड उसे देखकर कहती है तुम्हारा वेट बहुत ज़्यादा कम हो गया है तो मैं तुम्हारे लिए खाने के लिए लाती हूँ। और फिर वो यहाँ पर आकर टेबल पर खाना खाना स्टार्ट कर देती है। तभी हम देखते हैं जिंसी भी यहीं पर आ जाता है उससे बात करने के लिए। जिंसी और मामाओ यही बातें करते हैं यहाँ पर बैठकर। वो अपने मामा माता पिता के बारे में बात कर रही होती है जो कि मामा होती है। मामाओं को पहले से ही पता चल जाता है कि यहाँ पर जो उसके फादर हैं वो किस वेश्या से प्यार करते हैं, यानी उसकी मम्मी कौन है। और ऐसा जो है यहाँ पर कोठे पर जाने के बाद उन्हें पहले से ही टैबलेट्स दी जाती हैं ताकि वो प्रेग्नेंट ना हो पाएँ। बट वो यहाँ पर जिंसी को बताती है कि जो उसकी मॉम थी उसने जो है वो टैबलेट यूज़ नहीं किया था, इसीलिए शायद मेरा जन्म हो गया। पता नहीं उन्होंने ऐसा क्यों किया, शायद वो एक प्यार की निशानी को रखना चाहती थी इसीलिए उन्होंने ऐसा किया होगा। और प्रेग्नेंट होने के बाद लड़कियों के पीरियड्स जो होते हैं वो स्टॉप हो जाते हैं, शायद उसे छुपाने के लिए उन्होंने भी कोई ना कोई ट्रिक खेला होगा। ये बातें वो यहाँ पर जिंसी को बता रही होती है। वो कहती है कि किसी को भी पता नहीं चला उस कोठे में कि वो जो है प्रेग्नेंट है। और फिर वो लेटर को भेज रही थी जब लाखन उनसे दूर हो गया। वो जो है इतना लेटर भेजने में बहुत ही ज़्यादा दुखी हो गई थी क्योंकि उसका रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था।
इस वजह से उसने अपने धीरे धीरे बॉडी को डैमेज देना शुरू कर दिया। इसीलिए उसने अपने एक फिंगर को काट कर लेटर के साथ भेजा था ताकि वो उस चीज़ को देखकर वो उसके पास आ जाए। बट इतना सब होने के बाद भी लाखन उसके पास नहीं आया तो धीरे धीरे उसकी जो तबीयत थी वो ख़राब होने लग गई। अगर इंसान का मन अंदर से दुखी बहुत लंबे समय तक होता है तो वो ऑटोमेटिक बीमार हो जाता है। इसलिए इंसानों को ज़्यादा अकेला नहीं रहना चाहिए। वो प्रेग्नेंट होने के बाद उसको जो है बच्चा हुआ, जो कि मैं ही थी। बट अभी तक जो था लाखन वहाँ पर नहीं आया था। तो आपको पता ही है, पिछले एपिसोड में बताया था मैंने कि वो तीन साल बाद वापस आया था। तो मामा को जो है उसके एक डैड ने अडॉप्ट कर लिया था। उसके डैड ने ही ये सारी स्टोरी बता दी थी जब वो यहाँ पर मामा थोड़ी सी बड़ी हो गई थी। इसलिए मामा को पहले से ही पता था कि लाखन उसके फादर हैं। उसे जो है अलग सी अटैचमेंट होत हुआ करती थी जब लाखन के पास वो जाया करती थी। तो यहाँ पर वो कहती है कि मैं जो हूँ उन्हें पापा कहकर इसलिए नहीं बुलाती थी क्योंकि मैं चाहती थी कि पहले वो जाकर मॉम से मिलें। इसीलिए मैंने जो है उनके लिए बहुत ही अच्छी सी स्ट्रेटजी बनाई और उन्हें जो है उनके पास मिलने के लिए भेज दिया। अब मुझे उम्मीद है कि वो दोनों एक साथ रहेंगे और प्यार से रहेंगे। जिनसे यहाँ पर कहता है ये तो बहुत ही अच्छी बात है। मामा यहाँ पर कहती है बट मुझे एक बात अभी तक समझ में नहीं आई कि जब तुम्हें जो है एक स्ट्रेटजी के द्वारा तुम्हें मारने की कोशिश की गई थी तो क्या मेरे फादर जो हैं उसमें शामिल थे? इसका जवाब मुझे अभी तक नहीं मिला है। इसके लिए मुझे और भी ज़्यादा चीज़ों को सीखना पड़ेगा और इसी तरह से मैं पता लगाऊंगी कि कौन सा वो बंदा था जो तुम्हें मारना चाहता था। यहाँ पर जो हमारे जिंसी होता है वो भी कहता है कि हाँ, मुझे भी तो नहीं पता चला कि मुझे क्यों किस लिए मारा जाना था। फिर हम देखते हैं कि गाउसू यहीं पर खड़ा होता है जो इनकी बातों को सुन रहा होता है। यहीं पर सीन चेंज हो जाता है। हम मामा को देखते हैं उसके रूम में। यहाँ पर मिमी ने उसके लिए कुछ भेजा होता है। एक बहुत ही अच्छी सी ड्रेस भेजी होती है उसे डांस करने के लिए। वो डांस इसलिए करती है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। हम देखते हैं मामा जो होती है उसके पास एक बहुत ही ब्यूटीफुल ड्रेस भी होती है। फिर शाम को हम देखते हैं कि वो उसी वॉल पे खड़ी हो जाती है जहां पर हमने देखा था कि पिछले एपिसोड्स में जहां पर एक और लड़की खड़ी थी। यहाँ पर वो जो है डांस करने के लिए तैयार है। वो डांस करना स्टार्ट कर देती है और फिर हम देखते हैं कि एकदम से जिंसी यहाँ पर आ जाता है। जिंसी कहता है अरे मामा तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? मामा एकदम से चौंक जाती है जिंसी को देखकर। जिंसी को एकदम से उसे पकड़ लेता है क्योंकि वो यहाँ पर नीचे गिरने ही वाली थी। और फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर वो पूछती है कि मास्टर जिंसी आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं? तो जिंसी बताता है कि लोगों ने देखा था तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, इसीलिए मैं तुम्हें चेक करने के लिए यहाँ पर आ गया था। तो यहाँ पर वो कहती है आप किसी गार्ड को भी तो भेज सकते थे यहाँ पर देखने के लिए। तो जिंसी कहता है कि नहीं, वो लोग तुम्हारा चेहरा जानते थे और उन्हें लगता था कि उन्हें जो है मुझे ही बताना चाहिए, इसीलिए उन लोगों ने मुझे बताया और मैं तुम्हें देखकर यहाँ पर चला आया। क्योंकि गार्ड्स को ये नहीं लगता है कि, कि तुम जो हो एक लो लेवल की यहाँ पर मेड हो, बट यहाँ पर उन्हें लगता है कि अगर तुम मेरे साथ काम करती हो तो तुम बहुत ही हाई क्लास के अंदर आती होगी, शायद इसीलिए उन्होंने जो है तुम्हें यहाँ पर मुझे बता दिया कि तुम यहाँ पर हो। फिर यहाँ पर वो बताती है कि मैं जो हूँ ये डांस क्यों कर रही थी। वो बताती है कि जब भी वहाँ पर कोठे के अंदर से कोई वेश्या बाहर निकलती है, कोई उसे ख़रीद कर ले जाता है, तो हम उसके खुशी के लिए यहाँ पर डांस करते हैं। हम सभी लोग बहुत ही अच्छे से डांस करते हैं और वहाँ का आसपास का एरिया जो होता है वो यहाँ से दिख रहा होता है वॉल के पास से, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा चमक रहा होता है। जब वो लेडी यहाँ से जाती है तो हम जो है उसके लिए बहुत सारे सजावटों को भी करते हैं। बट इस बार जो वैसा यहाँ से जा रही होती है वो कोई और नहीं, यहाँ पर मामाओं की जो मोम होती है और उसके डैड यहाँ पर उसकी मोम को ख़रीद कर ले जा रहे होते हैं। पहले भी वो ऐसा करना चाहते थे बट वो कर नहीं पाए थे, बट वो आज के दिन अपनी जो है वाइफ को यहाँ से लेकर जा रहे हैं। फिर हम देखते हैं कि ये सारी बातें वो यहाँ जिंसी को बताती है और जिंसी इन सभी बातों को समझ जाता है। मामा मजाक मजाक में ये भी कहती है कि अगर हमारा ये फिंगर कट जाए तो हो सकता है कि ये बड़ा हो जाएगा ऑटोमेटिक। तो यहाँ जिंसी कहता है मुझे तो नहीं लगता है। फिर हम देखते हैं उसके पाँव से ब्लड निकलने लग जाता है मामाओं के। तो यहाँ पर वो कहता है जिंसी कि ये तुम्हारे पाँव से ब्लड निकल रहा है, तुम्हें पता भी नहीं चला। तो वो कहती है कि मुझे पेन किलर ले रखा है इसीलिए मुझे पता नहीं चलता है। तो फिर वो उसकी सिलाई भी यहीं पर बैठ के करने लग जाती है। जिंसी घबरा जाता है, वो उसको पकड़ता है, कहता है कि नहीं तुम ऐसा यहाँ पर नहीं कर सकती हो, और फिर वो उसको गोद में उठाकर यहाँ से ले जाने लग जाता है। यहाँ मन ही मन मामा बहुत ही ज़्यादा खुश होती है। यहाँ पर वो कहती है कि आप मुझे नीचे नीचे उतार सकते हैं, कोई यहाँ पर आपको देख लेगा मेरे को ऐसे उठाते हुए। वो कहता है कि मैं तुम्हें ऐसे दूसरी बार उठा रहा हूँ और वैसे भी यहाँ बहुत ही ज़्यादा अंधेरा है तो तुम्हें जो है यहाँ पर कोई नहीं दे सकता। मामा मन के अंदर सोचती है कि ये मेरा बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखता है। यहाँ जिंसी कहता है कि हाँ ये मैं तुम्हें दूसरी बार उठा के ले जा रहा हूँ, अगर तुम्हें इंजरी है तो तुम डांस क्यों कर रही थी, तुम्हें नहीं करना चाहिए था। यहाँ पर वो सोचती है कि ये तो मेरा बेस्ट टाइम हो सकता है शायद। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर जिंसी के मज़े लेने के लिए मामा जो होती है वो कहती है कि मुझे आपसे कुछ कहना है, और वो उसके गालों पर हाथ रखती है और कहती है कि मुझे जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बतानी है। यहाँ पर जिंसी को लगता है कि उसे किस करना है तो वो उसके नज़दीक आता है, बट मामा उसके नज़दीक आने के बाद वो कहती है कि मुझे जो है यहाँ पर ड्रिंक करने के लिए ब्रेजा चाहिए। तो वो कहती मारता है उसे सर और कहता है कि नहीं तुम जो हो कैसी बकवास कर रही हो। यहाँ पर जो मामा है वो सोचती है कि जिंसी अभी इमेच्योर है तो इसे आगे बात करने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। अगले सीन में हम देखते हैं कि मामा यहाँ पर कुछ लिख रही होती है, तभी यहाँ पर एक लेडी आती है और कहती है जिंसी आपका वेट कर रहे हैं। फिर वह जिंसी के पास आती है, जिंसी यहाँ पर कहता है कि तुम ठीक हो ना। तो यहाँ पर सभी मेड बताती हैं कि हाँ हाँ ये तो बहुत ही ज़्यादा ठीक है, पहले से इसकी तबीयत बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो चुकी है।
मामा कहती है कि अब बताइए आप किस काम के लिए यहाँ पर आए हैं, मैं आपके लिए क्या कर सकती हूँ। जिंसी यहाँ पर कहता है मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ है, मैं तुम्हें कुछ बोलना चाहता हूँ, तुम्हारे लिए बहुत ही एक इम्पोर्टेंट केस लेकर आया हूँ। और इसी तरह से ये स्टोरी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। हमें बताया जाता है कि मामा का जो है इसी तरह से केस चलते रहेंगे और हो सकता है कि यहाँ पर जिंसी और मामा के बीच में एक अनोखी सी केमिस्ट्री देखने को मिले। यहाँ पर हमें कंफर्म कर दिया गया है कि इसका जो सेकंड सीज़न है वो भी कंफर्म हो गया है कि आएगा। अभी डेट फाइनल नहीं हुई है, तो जब भी आएगा आपको मेरे चैनल पे ही मिलेगा। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को भी दबा सकते हैं और मुझे इसी तरह सपोर्ट करते रहिएगा। चलो फिर मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए ओवर एंड आउट।